दोस्तो आज का वीडियो बहुत ही भेंकर होने वाला है क्योंकि जो तीन बैटरी कंपेरिजन के लिए आप देख रहे हैं तीनों बराबर कैपिसिटी की हैं परंतु साइज में बड़ी छोटी आप देख रहे हैं आज के वीडियो में आप बिल्कुल इसपस्ट देखेंगे कि यह है छोटी बैटरी इन टूबलर के नाम पर धोका दे रही बैटरियों का किस परकार तिलिस्म तोड़ती है और तीनों ही बैटरियों पर एक एक टेस्टिंग मीटर डी सी का लगा दिया है नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल माइक्रोविव नागल और मैं आपका दोस्त अरविंद आज के वीडियो में हमारे पास तीन बैटरियां हैं तीनों बैटरी अलग अलग टाइप की हैं यह बैटरी टूल टूबलर बैटरी है यह बैटरी सोल टूबलर बैटरी है और यह बैटरी नोन टूबलर फलेट प्लेट बैटरी है तो आज के वीडियो में हम इस battery के comparison के साथ साथ यह देखेंगे कि क्या tubular battery इन से बेहतर है और weight machine में, display में हम देख रहे हैं कि 55.85 kg इस battery का weight हुआ है और यह है non tubular flat plate battery जिसका weight हो रहा है 45.48 और दोस्तों यह है short tubular battery 160 AH में है वीवर के बहुत comment आ रहे थे कि short tubular battery का भी comparison दिखाया जाए और इसका weight हम देख रहे हैं कि 42.57 kg हो रहा है दोस्तों तीनों बैटरियों को testing counter पर सजा लिया गया है इनका weight आप देख चुके है battery company charged है कोई battery कम या ज़्यादा charge हो सकती है इसलिए सबसे पहले हम इनको एक समान load पर discharge करते हैं तीनों के साथ बराबर capacity के inverter connect हमने कर लिये हैं और बराबर ही load इनसे connect कर लिया है तीनों inverter on कर देते हैं तीनों inverter चालू हो गए हैं और तीनों hitting road हम देख रहे हैं और इनको discharge होने देते हैं दोस्तों तीनों ही inverter low battery देकर cut off हो चुके हैं हम देख रहे हैं कि low battery का indicator on है एक बार फिर से हम इनको off करके on करके आपको दिखाते हैं तीनों inverter on कर दिये हैं hitting road चालू हो गई हैं और कुछ देर के बाद यह बंद हो जाएंगे यह inverter off हो चुका है और यह inverter भी off हो चुका है और यह inverter भी low battery देकर off हो चुका है दोस्तों तीनों बैटरियां समान रूप से discharge करने के बाद यह जो main supply से जुड़ा हुआ testing meter है यह हमें बताएगा के inverter और battery दोनों ने मिलकर कितनी energy का consumption किया है और जो battery के उपर लगा हुआ meter है यह meter बताएगा के battery में कितनी energy हमने दी है और कितनी energy वापस हमको battery देगी तो आज इस वीडियो में हमें इस फ़स्ट पता चलेगा के इन में से कौन सी battery कितनी energy का loss करेगी और कौन सा inverter कितनी energy का loss करेगा अभी charging स्टार्ट नहीं किया है श्यूच अभी off है पहले इन सभी meter की जो unit है उसको tear zero करना है इसमें unit हम देख रहे हैं के 1.08 unit हो रहा है इसको tear zero करते हैं और unit tear zero हो गया है और जो DC का testing meter यहाँ पर लगा हुआ है हम देख रहे हैं के energy यहाँ पर पहली से ही 0 है दूसरी battery इसकी unit हम देख रहे हैं के 1031 watt घंटा यानि यदि इसको unit में देखेंगे तो 1.031 unit यहाँ पर हो रहा है इसको tear zero करते हैं और unit tear zero हो गई है और इसके AC meter में भी हम देख रहे हैं के unit 0.86 हो रही है इसको भी tear zero कर लेते हैं यहाँ पर भी हमने unit को tear zero कर लिया है और जो तीसरी हमारी battery है 150 AH की ही है और यह है tubular battery नहीं है non-tubular battery है इसके DC meter में हम देख रहे हैं के unit यहाँ पर 0 ही है और AC meter में भी देख लेते हैं कि unit 1.03 हो रही है इसको टेर 0 कर देते हैं इसके charging के शूच को own कर लेते हैं main का indicator charging का indicator चालू हो गया है 226 watt से इसने battery को charge करना शुरू कर दिया है और यदि DC meter में भी देखें तो यहाँ पर 170 watt से यह battery को charge कर रहा है 14 ampere से charge कर रहा है दूसरी battery का शूच भी own कर लेते हैं और इसने भी 233 watt से battery को charge करना शुरू कर दिया है और इसका DC meter यह देखते हैं तो 180 watt की energy से यह battery को charge कर रहा है 14.4 ampere battery को दे रहा है तीसरी battery का शूच भी own कर देते हैं और 240 watt की energy से battery को charge करना शुरू कर दिया है और DC मिटर में भी देखते हैं कितने वाट जा रहे हैं 195 वाट से बैंटरी चार्ज हो रही है 14.8 एंपियर से बैंटरी चार्ज होने लगी तीनों बैंटरियां एक ही समय पर हमने चार्जिंग पर लगाई है यहाँ पर हमने देखा है कि जो AC का मिटर है लगभग 240 वाट की इनर्जी से चार्ज कर रहा है और DC मिटर हमें बता रहा है कि बैंटरी के अंदर 190 वाट इनर्जी जा रही है यानि 50 वाट इनर्जी का लोस यहाँ पर हो रहा है बैंटरियों को चार्ज होने देते हैं तब तक दोस्तो वीडियो को लाइक करके कोमेंट जरूर कर लेना और यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीजी चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना दोस्तो टेस्टिंग काउंटर पर लगी हुई बैंटरी फुल चार्ज हो चुकी है लगभग 12 घंटे इनको चार्ज होते हुए हो गए है बैंटरी छह साथ घंटे में ही फुल चार्ज हो चुकी थी उसके बाद से ट्रीकल चार्जिंग पर है डिस्पले को हम देख रहे हैं 25 वाट से बैंटरी को यह चार्ज कर रहा है ट्रीकल चार्जिंग पर है और इसने unit consume की है 1.66 unit का AC का consumption किया है और इसका battery के लिए जो decimeter हमने लगाया था इसमें भी हम देख रहे हैं जो हमारी energy store हुई है, battery ने जितनी energy store की है 1238 इसको unit में change करूँगा तो 1.24 unit यह है आएगा Amron की ही एक sort tubular battery है, 160 HB है और इसके यदि AC meter को हम देख रहे हैं वही 14 watt से यह inverter battery को चार्ज कर रहा है, ट्रिकल चार्जिंग पर है और unit हम देख रहे हैं कि 1.85 unit का AC unit का इसने consumption किया है और इसके DC meter को भी देख लेते हैं तो battery के अंदर जो energy store हुई है वह 1.35 unit की energy battery के अंदर store हुई है और दोस्तों तीसरी battery और इसके यदि AC meter को हम देख रहे हैं तो यह 37 watt की energy से चार्ज कर रहा है, ट्रिकल चार्जिंग पर है और इसने unit का consumption किया है, 2.37 unit का यहाँ पर consumption किया है इस battery ने जो की अब तक की हमारी testing में हमने लगभग 35-40 battery को test कर लिया है कुछ की video channel पर डाली है, कुछ की नहीं डाली है सभी battery दो unit से कम ही कम पर चार्ज हो जाती थी और यहाँ पर भी हम देख लेते हैं कि इसने कितनी energy अपने अंदर store की है तो यहाँ हम देख रहे हैं कि 1.75 unit is battery के अंदर store हो गई है यानि इस battery की energy store करने की समता tubular battery से यहाँ पर हमें अधिक दिखाई दे रही है और यदि charging करते समय energy के slows को हम percentage में देखे तो यहाँ भी 26% energy का loss हुआ है और यहाँ भी 26% energy का loss हुआ है और दोस्ति जैसा कि हमने यहाँ पर देखा कि इस battery ने इन दोनों battery की अपेक्षा अधिक energy store की है देखने में यहाँ battery जरूर छोटी है लेकिन energy store करने की अक्षमता इसकी बहुत अधिक है जरूरी नहीं कि जिस व्यक्ति का पेट बड़ा होता है उसका हाजमा भी बड़ा होता है कभी कभी बहुत दूबले पतले व्यक्ति भी यदि कोई साधी समारो मिल जाए तो 40-45 गुलाब जामुन पहली ड़कार में ही ले लेते हैं बेसक यहाँ battery छोटी है परन्तु इसकी energy store करने की अक्षमता यहाँ पर हम ज्यादा देख रहे हैं इनका हम backup देखते हैं कि कितने समय तक यहाँ battery हमें backup देंगी कितनी energy का लोश होगा और कौन सी battery का performance अच्छा रहेगा दोस्तो तीनो इन्वेटर के साथ बराबर लोड हमने connect कर दिया है और तीनो इन्वेटर के शूच ओन कर लेते हैं समय हम देख रहे हैं कि 8 बज़कर 45 मिनट हुई है पोने 9 बज़े हैं 8.45 का समय है हमने सभी मिटर में tear zero कर लिया है जिससे समय अधिक ना लगे इस मिटर में हम देख रहे हैं कि unit zero कर ली है DC मिटर में भी unit को हमने zero कर लिया है दूसरे सैट के लिए DC मिटर में unit को zero कर लिया है और AC मिटर में भी इसके unit को हमने zero कर दिया है तीसरे सैट में AC मीटर में यूनिट जीरो है और DC मीटर में भी यूनिट जीरो कर लिया है और अब लोड को भी ओन कर देते हैं तीनों लोड चालू हो गए हैं इस सैट पर 475 वाट का लोड चालू हुआ है यहाँ पर 489 वाट का लोड है और यहाँ पर 520 वाट का लोड है क्योंकि इस बैटरी के वोल्ट ड्रोप नहीं हो रहे हैं मिटर में यह दि हम देखेंगे तो हमें यहाँ पर बैटरी के वोल्ट मिल रहे हैं इसलिए वाट अधिक है जब तक battery completely discharge नहीं होती इनिवेटर लो battery cut off नहीं होते तब तक हम इनको चलने देंगे देखेंगे कि कोन सी battery कितना backup देगी वीडियो को अन्स तक जरूर देखना आज इस वीडियो से बहुत कुछ निश्कर्स निकलने वाला है वीडियो यदि अच्छा लगा तो वीडियो को like करके share जरूर कर देना और यदि आपका कोई question है तो comment में जरूर पूछ लेना और channel को यदि अभी तक subscribe नहीं किया तो please channel को भी subscribe कर लेना दोस्तो यह दोनों inverter लो बैंटरी की विशिल दे रहे हैं बंध होने ही वाले हैं लगातार लो बैंटरी का इंडिगेटर और लो बैंटरी की विशिल इन में आ रही है इस समय लोड 380 वाट का चल दा है और इस पर 370 वाट का लोड चल दा है और यह इन्वेटर बंध हो चुका है और यह इन्वेटर भी बंध हो चुका है और समय हम देख रहे हैं कि 10 बज कर 15-16 मिनट हुआ है यानि यह दोनों ही बैंटरी एक घंटा 32 मिनट इस लोड पर चल पाई है यह बैंटरी अभी अज इस चल रही है एक बार इनके मिटर में हम यूनिट आपको दिखा देते हैं इस मिटर में यूनिट हम देख रहे हैं कि 0.59 यूनिट हमें मिली है इस बैंटरी से और बैंटरी से जो यूनिट हमें प्राप्त हुई है डी-स मिटर बता रहा है 0.74 यूनिट हमें बैंटरी से मिली है इस मिटर में यूनिट हम देख रहे हैं कि 0.61 यूनिट जनरेट हुई है और DC के मिटर में भी देख लेते हैं कि इस बैंटरी से जो हमारी इनर्जी हमें मिली है 0.78 मिली है और दोस्तो इस बैंटरी के साथ लगा हुआ इन्वर्टर भी लो बैंटरी का इंडिकेटर दे रहा है और विशिल भी दे रहा है और ओफ हो चुका है समय हम देख रहे हैं कि 10 बज कर लगभग 43 मिनट हुआ है 10.43 मिनट हुआ है यानि इस बैंटरी ने इस लोड को लगभग 2 घंटा चलाया है टू हवर का बैकप इस बैंटरी ने यहाँ पर दिया है और इसकी मिटर की रीडिंग भी हम देख लेते हैं कि इस बैंटरी से 0.090 यूनिट जनरेट हुई है और इसके DC मिटर में हम देख रहे हैं कि 1143 वाट घंटा की इनरजी मिली है यानि 1.14 यूनिट का इस बैंटरी ने जनरेशन किया है दोस्तों वैसे तो कैमेरे के सामने आपने सब कुछ देखी लिया है एक बार फिर से मैं आपको बता भी रहा हूँ आज कल इनिवेटर के साथ में इस तरीके की बड़ी-बड़ी बैंटरियां लगाने का परचलन है परंतो यह देखने में ही बड़ी होती है बैक अप हमने देखा है कि इस बैंटरी और इस छोटी बैंटरी का बैक अप समान रहा है और इन में जो सबसे छोटी बैंटरी है इसका बैक अप सबसे अधिक रहा है इन दोनों बैंटरियों के साथ जो हमारा लोड चला है यह 430 वाट का ओसत लोड चला है स्टार्टिंग में 470 असी वाट से स्टार्ट हुआ था और लास्ट में 370 असी वाट लोड रहा गया था तो जो ओसत लोड इन पर चला है वह है 430 वाट के आसपास का ओसत लोड चला है इस बैंटरी की टेस्टिंग हमने पहले भी कर रखी थी यह बैंटरी वही 1.5 घंटे का बैकप देती है इस 430 वाट लोड पर और इस बैंटरी के साथ जो लोड चला है यह ओसत लोड रहा है 450 वाट का क्योंकि इस बैंटरी के वोल्ट बहुत जल्दी ड्रोप नहीं हुए वोल्ट एक लंबे समय तक स्टेबल रहे और इसलिए यहाँ वाट भी जादा रहा तो ओसत लोड इस सिस्टम का रहा है 450 वाट और 450 वाट का लोड इस बैंटरी ने 2 घंटे चलाया है इस बैंटरी से जो हमें यूनिट मिली है वह 1.14 यूनिट मिली है इस बैंटरी से 0.78 यूनिट मिली है और इस बैंटरी से 0.74 यूनिट हमें मिली है जबकि इसमें charging के समय current store हुआ था 1.24 unit का, इसमें हुआ था 1.35 unit का, इसमें जो DC current store हुआ था वह 1.75 unit का store हुआ था और यदि total energy loss की बात करें तो इस system के साथ में total energy loss रहा है 60% का, इस system के साथ में 65% का और इस system के साथ भी 65% का total loss रहा है इस battery की replacement warranty 2 year है और इसकी market value 13,500 है इस battery की भी replacement warranty 2 year की है और इसका market price 11,000 है इस battery की replacement warranty 3 year है और इसका market price 12,500 है बेसक इस battery की warranty कम है लेकिन अधिक लोड पर इस battery के वोल्ट बहुत जल्दी ड्रोप नहीं होते और backup भी इसका tubular battery से अधिक रहता है दोस्तों अब तक हमने 35-40 battery को हम टेस्ट कर चुके हैं जिन में से कुछ की video हमने चैनल पर भी डाली है नहीं उनकी company responsible है नहीं उनका backup अच्छा है तो ऐसी battery को हम अपनी वीडियो में नहीं लेंगे केवल उनहीं battery को वीडियो में जगह देंगे जिनका backup भी ठीक ठाक होगा company भी responsible होगी service भी आपको मिल सकेगी तो अब तक की research में हमने देखा है कि जो tubular battery solar battery है उनका backup कम रहा है और आज की video में हमने देखा है कि जो non tubular battery है उसका backup सबसे अधिक रहा है अक्सर company इनवेटर के साथ इस परकार के यानि बड़े container की battery इसलिए करती है कि इन में बार बार water filling की आवसकता नहीं पड़ती जैसे हमने इसका weight किया था तो लगबग 56 kg इसका weight आया था यदि हम इसका acid निकाल करके weight करेंगे तो लगबग 35, 36 या 37 इस battery का weight आएगा यानि इसके अंदर 20 kg solution भरा हुआ है लिक्विड भरा हुआ है इस battery के अंदर 10 से 12 kg लिक्विड भरा हुआ होता है और इस battery के अंदर लगबग 8 या 10 kg लिक्विड होता है तो यदि इस battery को inverter के साथ यूज करते हैं और inverter का यूज 24 घंटे है 12 महिने है तो इसमें हर 2 महिने के बाद हमको water filling करनी पड़ती है दोस्तो वीडियो आपको कैसा लगा कोमेंट करके जरूर बताना आपका कोई question भी है तो वह भी कोमेंट में लिखना और चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना हम आपके लिए इसी पर पूस्तों